गांधी परिवार का दूसरा धड़ा, मतलब मेनका गांधी। मेनका गांधी सुल्तानपुर से भाजपा की प्रत्याशी हैं और बेटे का टिकट कट गया varun gandhi का। अब मेनका गांधी से सवाल पूछा गया कि आप क्या, आपको क्या कहना है। अब मेनका गांधी ने पहली बार बात की है rahul gandhi, priyanka gandhi पर, मानो गांधी परिवार पर खुलकर बोली हैं वो। फिर उन, उन्होंने जो रॉबर्ट वाड्रा पर कहा व्यूअर्स, वो आपको जरूर सुनना चाहिए। रॉबर्ट वाड्रा पर बोलती हूँ कि उनसे सवाल, भाई रॉबर्ट वाड्रा कह रहे हैं मैं चुनाव लड़ना चाहता हूं, मैं तो अमेठी से चुनाव लड़ना चाह रहा था, अ, स्मृति ईरानी के खिलाफ। तो मेनका गांधी ने एक बड़ा, आ, सही, बड़ा सटीक बात उन्होंने की। उन्होंने कहा यह देश अब दामादों से ऊपर उठ चुका है, दामादों से बहुत आगे बढ़ गया है। तो रॉबर्ट वाड्रा बस दामाद हैं, इस नाते वो सोच रहे हैं कि वो, अ, चुनाव में उनकी दाल गल जाएगी, तो ऐसा होने वाला नहीं है। फिर अपने बेटे पर भी बोली वो, varun gandhi जिनका टिकट कट गया, varun gandhi जो प्रधानमंत्री की सभा में नहीं पहुंचे कहकर कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है। अब varun gandhi बड़े खिन्न बताए जा रहे हैं। varun gandhi हो सकता है कि अब पार्टी से नाता ही तोड़ दें भाजपा से। अब ऐसा करके वो अप-, अपना क्या राजनीतिक भविष्य देख पा रहे हैं, अपनी माताजी के लिए क्या मुश्किलें खड़ी कर पा रहे हैं, इस पर हम लोग आगे बात कर लेंगे। जरा मेनका गांधी की बात आप पहले सुनिए।
में क्या हुआ आप देखती हैं, रॉबर्ट वाड्रा कह रहे हैं मैं भी लड़ना चाहता हूँ अमेठी से,
अब वो कुछ कहे, दैट्स अप टू हिम।
लेकिन आपको लगता है कि वो अच्छे उम्मीदवार होंगे अमेठी से रॉबर्ट वाड्रा?
नहीं,
नहीं होंगे। अच्छा, क्या, क्या, क्या वजह?
उनको राजनीति की कोई अनुमति, you know, no experience, no. ये देश आगे बढ़ चुका है केवल दामादों से।
जैसे आपने दामाद की बात की, rahul gandhi की भी बात कर रहे थे, उनको कैसा नेता आप देखती हैं? आपने sonia gandhi को भी देखा, उनका अभी लंबा टाइम रहा पॉलिटिक्स में, अभी भी पॉलिटिक्स में है। तो rahul gandhi को, क्योंकि अभी ये सवाल इसलिए खड़ा हो रहा है कि प्रशांत किशोर कह रहे हैं कि rahul gandhi को ब्रेक ले लेना चाहिए क्योंकि दस साल से वो, अ, पार्टी को खड़ा नहीं कर पा रहे।
I agree with him.
आप, आपको भी लगता है राहुल को ब्रेक ले लेना चाहिए?
मुझे लगता है कि you know हर पार्टी में या तो एक बड़ा लीडर हो या तो एक बड़ा आइडिया हो। अब जब दोनों नहीं हैं तो पार्टी आगे कैसे बढ़े? या तो एक बहुत बड़ा आइडिया जनरेट करे, पार्टी खड़ी हो जाती है, या तो एक बहुत बड़े लीडर अपने आप को बनाए। दोनों मुश्किल है।
तो आप क्या सलाह देंगी rahul gandhi?
मैं कोई सलाह नहीं देती हूँ किसी को भी,
तब भी क्या कहेंगी कि उनको जैसा
मैं कुछ नहीं दे सकती हूँ सलाह।
नहीं देंगी सलाह। लेकिन
मैं सलाह उन लोगों को दूँ जो सुने।
रायबरेली में गांधी परिवार का priyanka gandhi आ सकती हैं, वहां से चुनाव लड़ सकती हैं।
रायबरेली बहुत सालों से उनकी, आ, दादी उनकी माँ लड़ रही थी, तो ज़रूर कोई असर होगा, लेकिन आए तो।
बड़ा खुलकर टिप्पणी उन्होंने कर दी है rahul gandhi पर, कहा हाँ प्रशांत किशोर ठीक कह रहे हैं, ब्रेक पर चले जाना चाहिए क्योंकि पार्टी के पास ना आइडिया है ना नेता, मतलब वो rahul gandhi को नहीं नेता मान रही हैं कि rahul gandhi में दम नहीं है, तो अब पार्टी उनको किनारे अपने आप को कर लेना चाहिए। रॉबर्ट वाड्रा पर जब बोला भाई दामादों से देश जो है आगे बढ़ गया, sonia gandhi पर बोला बड़े लंबे अरसे से वहां चुनाव लड़ रही हैं तो कुछ उनका असर जरूर होगा, लेकिन अब रायबरेली कोई आए तो, priyanka gandhi पर बोला पहले आए तो तब तो बात होगी इसकी। हर्षवर्धन जी,
देखिए, मेनका गांधी नेता के तौर पर हमेशा बहुत नपा तुला और बहुत परिपक्व व्यवहार करती रही है, चाहे बयान देने की बात हो चाहे उनका अपना व्यवहार हो। varun gandhi की तरह उन्होंने व्यवहार कभी नहीं किया। और मैं फिर से कह रहा हूं, देखिए जिस तरह का परिपक्व व्यवहार उन्होंने किया है, उनको सुल्तानपुर से टिकट मिला जबकि सुल्तानपुर से वो बहुत कम अंतर से जीती थी। सुल्तानपुर सीट पे varun gandhi ने इतना गड़बड़ किया था, इतना खराब कर दिया था कि मेनका गांधी को समझ में आया, पार्टी को समझ में आया, सीट बदली गई। पीलीभीत जो मेनका गांधी की तैयार की हुई सीट है वहां से लड़ाया गया। अब सवाल यही है कि क्या varun gandhi कुछ और सोच रहे हैं क्या? क्योंकि देखिए मेनका तो बहुत क्लियर है, उनको पता है कि गांधी परिवार में विशेष करके सोनिया, राहुल, प्रियंका, उनके साथ न तो उनका किसी तरह का वास्ता हो सकता है, न कोई राजनीतिक भविष्य हो सकता है।
नहीं, इसीलिए ये बयान इंटरेस्टिंग है ना, इंपॉर्टेंट है कि बोली है इस पर पहली बार।
और नहीं बोली है, और वो ये जो बात कह रही है ना, देखिए दामादों से राजनीति तो कभी देश में नहीं चली, कोशिश जरूर की जाती रही लेकिन वो कभी सफल नहीं हुए। और मुझे लगता है आज के समय में रॉबर्ट वाड्रा जो कह रहे हैं इसको जरा अलग से देखिए। ये मैं लगातार कहता रहा हूं, ये रॉबर्ट की पीड़ा नहीं है। IndiaTV के साथ जो बातचीत में उन्होंने बोला था वो क्या कह रहे हैं, मुझको देश भर से लोग बुलाते हैं, कहते हैं आप इतने बड़े, इतने बड़े मतलब क्या? रॉबर्ट वाड्रा जैसे कितने कारोबारी हैं भारत में, हर दूसरी गली में यहाँ कितने लोग होंगे, गांधी परिवार का हिस्सा, बस यही ना।
ना ना ना, गांधी परिवार का हिस्सा है वो।
अब वो उसके आगे कहते हैं गांधी परिवार का हिस्सा वो क्यों बने, क्योंकि priyanka gandhi के पति हैं। priyanka gandhi को टिकट क्यों नहीं मिल रहा है, priyanka gandhi को राजनीति में वो भूमिका क्यों नहीं मिल रही है, ये सवाल वो खड़ा कर रहे हैं। वो अपने टिकट भर पर नहीं है, वो बार-बार ये कह रहे हैं। और आप उन बयानों में देखिए तो वो समझ में आता है कि priyanka gandhi की जो राजनीतिक महत्वाकांक्षा है कहीं ना कहीं उसको दबाया गया, उनके साथ के लोगों को जो मिलना चाहिए था टिकट से लेके पद से लेकर वो नहीं मिला। और अब शायद यही वजह है कि पार्टी के भीतर एक वर्ग को लगने लगा है कि अब इस पार्टी में, जिसको कहते हैं ना कि rahul gandhi को बचाने के चक्कर में, उनकी राजनीतिक जो क्या कहेंगे डोमिनेंस क्रिएट करने के चक्कर में पार्टी का बहुत नुकसान हो रहा है, उसकी बात है। जहां तक मेनका रॉबर्ट के बारे में करिए, हर कोई जानता है रॉबर्ट वाड्रा चुनाव लड़के कितना कमाल कर लेंगे, मतलब जब कांग्रेस इस स्थिति में, लेकिन ठीक है भाई दामाद है, टिकट मांग रहा है, दे देना चाहिए।
हम्म। नहीं, नहीं, और राहुल हट जाए, किनारे हो जाए, sonia gandhi का जरूर कुछ असर होगा रायबरेली में।
देखिए देखिए मुझे लग रहा है कि देखो एक लंबे राजनीतिक अनुभव का और एक उम्र के बाद आदमी के अंदर एक बैलेंस आता है, बहुत आक्रामक नहीं रहता है। यही menaka gandhi है, जब वो पहली बार चुनाव लड़ी थी rahul gandhi, राजीव गांधी के खिलाफ अमेठी से, तो किस आक्रामकता से भाषा का इस्तेमाल किया था उन्होंने, indira gandhi के लिए किया था, राजीव गांधी के लिए किया था। मुझे लग रहा है कि समय के हिसाब से वो परिपक्व हो गई है। लेकिन अब जब उन्होंने कहा कि अब देश दामादों से आगे बढ़ चुका है, तो मेनका गांधी को यह भी ध्यान रखना होगा कि अब देश गांधी परिवार से भी आगे बढ़ चुका है। मेनका गांधी को जो भी मिला वो गांधी परिवार के कारण मिला है। जनता दल ने उन्हें अगर हाथों हाथ लेके टिकट दिया था तो वह indira gandhi की बहू थी, संजय गांधी की पत्नी थी और sonia gandhi से वो लड़कर घर से निकली थी, तो इसके कारण उनको हाथों हाथ जनता दल ने लिया था, टिकट दिया था।
उसके बाद भारतीय जनता पार्टी में भी जो सम्मान मिला था वो इसी कारण मिला था कि वो गांधी परिवार से आती है। varun gandhi को भी जो पार्टी के अंदर सम्मान और पोस्ट मिली थी वह गांधी परिवार के कारण मिली थी।
हाँ, ये बात varun gandhi को समझना ज्यादा जरूरी है।
बिल्कुल, तो varun gandhi को भी ये बात समझ रही हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि varun gandhi अब जिस हिसाब से विचार कर रहे हैं, और खबर ये भी आ रही है कि वो लगा, वो सिर्फ शांत नहीं बैठे, वो लगातार अक्रॉस द पार्टी बात कर रहे हैं। पार्टी के कई नेताओं से उनकी बात हो रही है, उत्तर प्रदेश के कई राजनीतिक दलों के नेताओं से उनकी बात हो रही है, और मुझे ऐसा लगता है कि वो एक नए राजनीतिक दल बनाने की दिशा की ओर सोच रहे हैं।
अच्छा,
चार जून तक वो इंतजार करेंगे चुनाव परिणामों का। अभी वो वहां की जमीन देख रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं कि बिल्कुल राहुल varun gandhi इस पर बहुत गंभीरता से विचार कर रहे हैं, और हो सकता है कि आने वाले समय में उत्तर प्रदेश में हमको
varun gandhi अपनी पार्टी बना सकते हैं? क्या मिल जाएगा, क्या क्या मिलेगा ऐसा करके उनको?
देखिए आज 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 पार्टी ने उन्हें जिस स्थान पर छोड़ दिया है कि आज वो संसद बना जाएगा उन्हें नहीं छोड़ा है।
varun gandhi को क्या मिलेगा पार्टी बना के?
आज वो स्थिति में है कि पार्टी चाहती है कि आपको संसद बनना है तो आप निर्दलीय चुनाव लड़के लड़ो या किसी पार्टी में जाके सांसद बनो। मुझे लगता है varun gandhi को ही लगता है,
सर ये पार्टी ने नहीं, ये varun gandhi ने किया है खुद अपने साथ।
नहीं नहीं, हाँ वही मैं कह
लेकिन अब जब स्थिति में आ गए,
बिल्कुल।
आप पार्टी के खिलाफ बोलोगे, सांसद होकर के पार्टी के खिलाफ
देखिए देखिए
लेकिन पार्टी में,
हर मौके पर बोलोगे।
देखिए,
लेकिन उसका कारण भी है ना सर, पार्टी में अकेले varun gandhi तो नहीं है, बाहर के लोग इतने ज्यादा पार्टी के खिलाफ बोलने वाले आते हैं, आप उनको तत्काल सम्मान देते हो, राज्यसभा भेजते हो,
मैंने सर
अरे
टिकट देते
वो ठीक, अरे भाई
नहीं नहीं, ये
हो, तो यह कारण नहीं हो सकता किसी पार्टी, और पार्टी के कई लीडर हैं जो
उनका जो बाहर से आ रहा है उसके पास कुछ है पार्टी को देने के लिए।
देखिए,
अरे पार्टी के अंदर रह के आप पार्टी के खिलाफ बोल सकते हो क्या?
बोलते हैं पार्टी के अंदर, तो आपने कारण नोटिस दिया नहीं दिया ना पार्टी ने, पार्टी ने एक बार भी show cause notice varun gandhi को दिया क्या? उन्होंने कोई ऐसी अनुशासन नहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन ऐसा बहुत लिमिट भी क्रॉस नहीं किया ना, वो लक्ष्मण रेखा भी नहीं लांगी थी कि पार्टी अनुशासनहीनता दी थी।
अच्छा, आप कहना चाहते हैं कि शोकॉज नहीं दिया इसीलिए वो बोलते रहे उल्टा। हाँ बताइए क्या लक्ष्मण रेखा ने किसान, किसानों के मुद्दे पर क्या क्या उन्होंने नहीं कहा है?
नहीं नहीं
हर उस, हर उस मौके
आप
नहीं नहीं नहीं
पर जो
प्रधान
नहीं सौरभ जी,
पार्टी के लिए बड़ा टची मुद्दा था, बोले।
प्रधानमंत्री जिस वक्त सबसे ज्यादा जूझ रहे थे, प्रधानमंत्री और पूरी सरकार जिस वक्त सबसे ज्यादा परेशान थी, उस समय वो परेशान करने की सबसे बड़ी वजह को और बड़ा बना रहे थे। उसके बाद आप कह रहे हैं कि उनको टिकट मिलना चाहिए था। varun gandhi जैसे लोग जो अनुशासनहीनता की पराकाष्ठा करते हैं, उनको टिकट मिलना चाहिए था। और मैं फिर से कह रहा हूं, राजनेता के तौर पर आपको परिपक्व व्यवहार करना यह सबसे मूल शर्त है, अनुशासन उसकी मूल शर्त है।
हम्म,
अगर उन दोनों शर्तों को आप नहीं कर रहे तो आप अपनी पार्टी भी कैसे बना पाएंगे?
फिर भी आपको लगता है कि varun gandhi के साथ गलत हुआ क्या?
नहीं, गलत नहीं हुआ, ठीक है, पार्टी ने निर्णय लिया, पार्टी का सम्मान करना चाहिए, आपको नहीं दिया, लेकिन ऐसा नहीं कि varun gandhi अकेले कोई इस तरह की बातें करते हैं। पार्टी में आप दूसरे लोगों को लाके भी तो टिकट देते हो।
ठीक है, हाँ ठीक, ठीक है सर। हाँ
देखिए दो दो बातें हैं। देखिए दामादों को
एक, एक बस, एक बस आपकी बात पूरी शुरू हो उससे पहले हम लोग बात कर रहे थे रायबरेली से bjp किसको लड़ाएगी। मेरे पास एक व्यूअर ने एक मैसेज भेजा है, नुपुर शर्मा को bjp लड़ा सकती क्या?
नुपुर शर्मा,
लड़ा देना चाहिए क्या
यदि नुपुर शर्मा को मुझे नुपुर शर्मा को यदि भारतीय जनता पार्टी ला, लाती है
नहीं, अच्छा होगा लेकिन
priyanka gandhi के सामने?
रायबरेली priyanka, तो मुझे लगता है कि वो सर्वश्रेष्ठ उम्मीदवार होगी, यदि कोई बहुत बड़ा स्टार कोई और भारतीय जनता ढूंढ करके नहीं लाती है तो। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं कि varun gandhi को लेकर के, varun gandhi जब पार्टी या सरकार अपने कठिनतम दौर से गुजर रही थी, उस समय पीछे से जो वार कहते हैं, varun gandhi ने वो काम किया। इसलिए पार्टी ने जो कुछ भी किया है उनका टिकट काट करके बहुत अच्छा किया है। बाहर में जो पार्टी बाहर में जो रह रहा है उसको तो, वो तो आपकी शिकायत करेगा ही, आपके बारे में बोलेगा ही।
उसका तो काम है।
जो कांग्रेस पार्टी में है वो तो जब तो कांग्रेस पार्टी में है कांग्रेस के प्रति उसकी प्रतिबद्धता है। भारतीय जनता पार्टी में रह करके और भारतीय जनता
वल्लभ जी।
चलिए अच्छा।
पार्टी को हम रोज कुठाराघात करें। एक टिप्पणी और कर देता हूं, देखिए दामादों को जो है वो भारत में दामाद को खाना पीना अच्छा से खिलाया जाता है, ससुराल में बहुत आवभगत की जाती है, लेकिन सत्ता सत्ता का उत्तराधिकारी नहीं बनाया जाता है। जवाहरलाल नेहरू के समय आप देखिए फिरोज गांधी की क्या कौन सी दशा थी।
हम्म।
चंद्रबाबू नायडू ने, चंद्रबाबू नायडू का जो है एन टी रामा राव के साथ क्या रिश्ता था। तो यहां भी जो है वो कोई बड़ा आसान काम नहीं होगा।
नहीं, ये तो लॉयल दामाद है, लॉयल दामाद है, ये लॉयल दामाद है।
रॉबर्ट वाड्रा है आज के दिन में दामाद, मैं, मैंने शर्त मैंने वही कहा, चंद्रबाबू नायडू ने, चंद्रबाबू नायडू ने सत्ता छीनी।
नहीं नहीं, लेकिन संपत्ति में हिस्सेदारी नहीं मिलती है।
यहां भी यदि रॉबर्ट वाड्रा में ताकत है तो वो छीने सत्ता गांधी पार्टी।
मुझे लगता सवाल ताकत का है ही नहीं। अगर आप इमेजिन कीजिए ना, अगर
नहीं नहीं है, है इसलिए क्योंकि आप ही के प्रोग्राम में इतनी बार हम लोग चला चुके हैं, रॉबर्ट वाड्रा अपना बेचारे हृदय खोल करके बार बार कह रहे हैं कि हम लड़ना चाहते हैं।
नहीं, मैं, मैं जो बात रॉबर्ट जी शायद नहीं समझ रहे वो ये कि आप इमेजिन कीजिए रॉबर्ट वाड्रा को टिकट मिल गया देश में कहीं से भी, कितना बड़ा मुद्दा इसको बना देगी भाजपा।
नहीं नहीं,
नहीं नहीं, उससे कोई बहुत अंतर नहीं पड़ने वाला है।
क्यों नहीं पड़ेगा सर?
नहीं, इसलिए नहीं पड़ेगा कि देखिए भारतीय जनता पार्टी में अब कोई, अभी आपने देखा है इलाहाबाद का टिकट जो है वो केसरीनाथ त्रिपाठी जी के बेटे को दे दिया, चंद्रशेखर जी के बेटे को दे दिया गया,
ना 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 ना, अरे sonia gandhi, rahul gandhi, priyanka की बात चल रही है, अब उसमें दामाद भी आ गए रॉबर्ट वाड्रा, भाई बवंडर मचा देगी पार्टी।
उससे कोई बहुत अंतर नहीं पड़ने वाला है, बहुत अंतर नहीं पड़ने वाला है, कोई बहुत बड़ा मुद्दा नहीं बनेगा और इससे कोई राजनीतिक लाभ भारतीय जनता पार्टी को मिल जाएगी ऐसा नहीं है।
कांग्रेस को कोई लाभ नहीं मिलना, दिक्कत यह।
मुझे, मैं वही कह रहा हूं कि रॉबर्ट वाड्रा एक पुअर कैंडिडेट होंगे रायबरेली के लिए, मैं ये कहना चाहता हूं।
अच्छा चलिए ठीक है। अब जरा महाराष्ट्र की हम लोग बात कर रहे हैं, मैं आपको बता रहा था कि राज ठाकरे ने यह फैसला कर लिया कि मैं एनडीए का समर्थन करूंगा। राज ठाकरे देखिए दिल्ली बुलाए गए थे, बुलाओ आए थे वो, उन्होंने यहाँ पर गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की थी और उनसे यह साफ कहा गया था कि आप जो है अपनी पार्टी का विलय हमारे पार्टी के अंदर कर दीजिए। वो टिकट मांग रहे थे, उन्होंने कहा कि टिकट नहीं, हमारा उम्मीदवार लड़ जाएगा, आ, आप अपनी पार्टी का विलय कर दीजिए, बस समीर जी और डिटेल में बता देंगे। उन्होंने कहा पार्टी का विलय तो नहीं करूंगा। कल उन्होंने अनाउंस कर दिया कि मैं नरेंद्र मोदी की पॉलिसीज का समर्थन करता हूं, इसलिए मैं नरेंद्र मोदी का इस चुनाव के अंदर हाथ बटाऊंगा, मैं उनके साथ खड़ा हुआ हूं। अब उनके ऊपर उनकी बात भी सुनाऊंगा आपको, और ये वो मैं तस्वीर की इसकी बात कर रहा था मैं, क्या जबरदस्त भीड़ राज ठाकरे की।
शिवाजी पार्क
भाई राज ठाकरे वैसे क्या एक एमएलए दो एमएलए वाले आदमी है वैसे तो ना,
एक एमएलए।
एक एमएलए भी।
एक एमएलए वाले आदमी, लेकिन भीड़ मतलब मुंबई में तो कुछ तो है राज ठाकरे के नाम का, ये तो देखने में समझ में आ गया। संजय राउत ने पूछा भाई कौन सी फाइल खोल दी राज ठाकरे साहब की bjp ने, जो अब bjp के साथ आ गए हैं, क्योंकि ऐसा नहीं कि bjp के खिलाफ बोलते नहीं थे, ये bjp के खिलाफ भी बोलते थे। ये इनसे मजे ले रहे हैं, तो जरा राज ठाकरे को सुन लीजिए और उस पर संजय राउत को सुन लीजिए।
एक वेळ आली या देशामध्ये हा राज ठाकरे पहिला माणूस होता ज्यांनी या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी व्हावेत असं बोलणारा पहिला माणूस मी होतो. त्यांच्याही पक्षातलं कोणी बोललं नव्हतं तोपर्यंत. मला असं तेव्हा वाटलं की बाबा आपला एक स्वतःचा विचार असतो, त्याच्यात माणसं बोलत असतात, माणसं एक काही गोष्टी सांगत असतात, माणसं स्वप्न दाखवत असतात, स्वप्न सत्यामध्ये उतरावीत अशी प्रत्येकाची अपेक्षा असते, आशा असते. आणि मग ज्या वेळेला दोन हजार चौदाची निवडणूक झाली, दोन हजार चौदाच्या निवडणुकीच्या अगोदर मी काही अनेक भाषणं त्यांची ऐकत होतो आणि दोन हजार चौदाची निवडणूक झाल्यानंतर मला असं वाटलं, अरे मी जे ऐकत होतो ते आता मला या पाच वर्षात दिसत नाहीये, काहीतरी वेगळ्याच गोष्टी दिसत आहेत. नोटबंदी काय दिसते, बुलेट ट्रेन काय दिसते. मी तुम्हाला आजही सांगतो, ज्या गोष्टी मला पटलेल्या नाहीत त्या मला पटलेल्या नाहीत.
उनसे ही जाकर पूछना चाहिए भाई, आप अचानक पलटी मारकर ये महाराष्ट्र के दुश्मनों को सपोर्ट कर रहे हो तो आप जनता को क्या बताओगे? कारण क्या है उसके पीछे? कौन सी फाइल खोली है? नहीं, वॉशिंग मशीन की बात बाद में आ जाएगी धीरे धीरे, लेकिन ऐसी कौन सी फाइल आपको दिखाई गई कि आपने अचानक मुंबई में आकर उनको समर्थन दिया? लेकिन ठीक।
राज ठाकरे कौन सी फाइल खोल दी भाजपा ने, पूछ रहे हैं संजय राउत, क्या कहेंगे राज ठाकरे पर?
देखिए, पॉलिटिक्स में कुछ भी पॉसिबल है। तो राज ठाकरे जो कि कभी एक मोदी मुक्त भारत की ऐसी ऐसी बातें करते थे, आज वो मोदी जी की तारीफ कर रहे हैं।
कहा इन्होंने ऐसा?
बहुत अच्छी बात है, मतलब उनका मन बदल गया है, बहुतों का मन बदला है इस चुनावों से पहले।
नहीं, नहीं, वो कह रहे हैं लेकिन मैंने नोटबंदी के खिलाफ बोला, बुलेट ट्रेन के खिलाफ बोला, जो मुझे अच्छा नहीं लगा उसके खिलाफ बोलूंगा, लेकिन हाँ आज मैं मोदी के साथ हूं।
क्या हम राज ठाकरे की पॉलिटिक्स का समर्थन कर सकते हैं? जो भाषावाद, जो, जो नॉर्थ के लोग मारा, मारा, वहाँ महाराष्ट्र में जाते हैं उनके खिलाफ, और मराठी मानुष की सारी राजनीति, क्या, क्या हम, क्या हम इसका समर्थन कर सकते हैं?
क्षेत्रवाद की राजनीति शिवसेना नहीं करती थी सर, बाला साहब ठाकरे नहीं करते थे क्षेत्रवाद की राजनीति।
एकदम मैं मानता हूं। देखिए, वो मराठी ये तो नहीं कहते थे ना कि जो जितने लोग जो है बाहर से आए हुए हैं सबको बाहर फेंक दिया जाए।
गुजरातियों के खिलाफ क्या क्या नहीं बोला उन्होंने, तमिलनाडु, तमिलनाडु के लोगों के लिए नहीं बोला कितना भी।
मैं, मैं, मैं ये बोल रहा हूँ, राज ठाकरे की जो पॉलिटिक्स है, हम ऐसे कंपैरिजन करने लगेंगे तो बहुतों की पॉलिटिक्स उस तरह की है, फिर हम साउथ में चले जाएंगे उनकी पॉलिटिक्स किस तरह की है, ये भी हो जाएगा।
हम्म, सही है वो बात।
लेकिन राज ठाकरे की पॉलिटिक्स जो है वो वैसी ही पॉलिटिक्स है, क्षेत्रवाद, भाषावाद, उस तरह की पॉलिटिक्स है, और bjp की पॉलिटिक्स से ये कहीं मेल नहीं खाती।
वो तो चुनाव में एक साथ एक साथी और मिल गया, बस इतना है।
नहीं तो ऐसे में हाँ इतना है कि भाई बहुतों का मन पलट रहा है इस चुनावों से पहले, इनका भी पलट गया है।
क्या राज ठाकरे क्या दे सकते हैं भाजपा को, क्या है, क्या आधार है राज ठाकरे का?
देखिए, मुझे लगता है कि राज ठाकरे के पास अब देने के लिए भारतीय जनता पार्टी के पास कुछ बहुत ज़्यादा कुछ बचा नहीं है। राज ठाकरे अपनी पार्टी बना के महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना 2006 में उन्होंने अपनी पार्टी को बनाया था और आज 19 साल हो गए राज ठाकरे बता दें कि 19 साल के अंदर क्या बीएमसी में उन्होंने कोई अचीव कर लिया, क्या उन्होंने अपने किसी सांसद को लोकसभा भेज पाए, क्या विधानसभा के अंदर वो एक ताकत बन सके। राज ठाकरे न मुंबई कॉरपोरेशन में, न महाराष्ट्र विधानसभा में, न लोकसभा में कुछ दे पाए।
ये भीड़ तो खूब आती है सुनने इनको,
राज ठाकरे अच्छे वक्ता है, मुंबई के अच्छे वक्ता है, कोई पकड़ नहीं है।
मुंबई नहीं, मुंबई मुंबई में उनकी कुछ पकड़ है।
सिर्फ एक मुंबई के अंदर एक भी विधायक नहीं है, एक विधायक उनका जो है कल्याण ग्रामीण से जीता गया, वो भी मुंबई के बाहर से।
खास से
मुंबई में अपने एक विधायक को नहीं जिता पाया। दो सौ अट्ठाईस सीटों पे इन्होंने अपने, देखिए अब भाजपा के लिए ठीक है कि आप दो परसेंट वोट बैंक है इसका, एक वर्ग है कि राज ठाकरे के साथ जुड़ा हुआ है।
तो फिर क्यों भाजपा चाह रही थी कि विलय कर ले पार्टी का?
महाराष्ट्र निर्माण नवनिर्माण के दौरान आज भी बीस से पच्चीस लाख के सक्रिय सदस्य है, तो पच्चीस लाख जिस पार्टी के पास सदस्य हो, एक फॉलोअर वर्ग है, भारतीय जनता पार्टी के पास दो परसेंट आएगा तो भारतीय जनता पार्टी को एडवांटेज ही होगा ना। जैसे भारतीय जनता पार्टी दूसरे राज्यों में करती है कि अनुप्रिया पटेल से क्या होगा, निषाद के आने से क्या भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा?
यानी ठीक है, ये आप, आपको आपको लग रहा है, आपको लग रहा है उद्धव उद्धव ठाकरे के सामने कुछ एक बोलने के लिए कोई आदमी मिल जाएगा, बोलेंगे उद्धव, उद्धव के खिलाफ बोलेंगे ये?
बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं। एक समय उद्धव के ठाकरे सामने खड़े होने के लिए राज ठाकरे ने मातृ मातोश्री को छोड़ के दो हज़ार छह में अपनी महाराष्ट्र निर्माण सेना का गठन किया था कि मैं एक ताकत बनूंगा। मुझे लग रहा है अब वो बहुत समय आगे निकल चुका है और अब राज ठाकरे महाराष्ट्र की राजनीति में एक्सपोज हो चुका है।
हम्म
अब राज ठाकरे भारतीय जनता पार्टी के सहयोग से या अपने दम पे कोई ताकत नहीं बन सकते।
ठीक, अब ये एक दो परसेंट जो भी दे भाजपा को लग रहा है वो आ जाए तो ठीक, आ जाए ठीक।
हाँ, बस वही होगा, वही बेनिफिट है भारतीय जनता पार्टी को और कुछ नहीं।
हाँ, मैं वही हम मैं बार बार ये वही कुछ सवाल पूछ रहा था।
देखिए देखिए खास करके
मेरे पास एक, एक और यही मैसेज आया कि भाई भीड़ इतनी है राज ठाकरे को सुनने के लिए आ रही है,
वक्ता अच्छे,
देखिए
लेकिन आप कह रहे हैं वोट नहीं मिलता राज ठाकरे को,
बोलता अच्छे, भीड़ हमेशा आती है उनके इसमें,
देखिए माना तो यही जा रहा था कि शिवसेना के बाला
फिर भी
इसको नोटी ईडी का नोटिस है।
साहब ठाकरे को उत्तराधिकारी के रूप में नेतृत्व इन्हीं के हाथों में आएगा और उस समय वैसी चमक थी उनमें, ऐसा नहीं था कि नहीं थी, लेकिन संगठन उनके साथ नहीं आ पाया, वो संगठन अपने साथ नहीं ला पाए। लेकिन इस ये ऐसा नहीं है, बहुत अच्छे वक्ता हैं, कुशल वक्ता हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इनकी पार्टी ने खास करके उत्तर भारतीयों के साथ जिस प्रकार के छिछोरेपन का आ, आ, प्रयोग किया, खास करके मुंबई में, वो बहुत खतरनाक रहा है। उससे उत्तर भारतीय लोग जो थे वो शिवसेना से इससे बाहर निकला है, शिवसेना का लोग विरोध करना शुरू कर दिए। तो मुझे लगता है कि आज के दिन में देखिए उद्धव के खिलाफ है आज के दिन में फोर्स नहीं है।
उद्धव के खिलाफ कुछ है फोर्स,
हाँ, वही हर विधानसभा के अंदर यदि 2000 3000 भी यदि इनके तरफ से आ जाता है, कंट्रीब्यूशन आ
बस ये वोट बस उतना ही
बस उतना ही।
जाता है, तो भारतीय जनता पार्टी के लिए बेहतर।
है बस।